अगर आपके घर में भी कोई सूप नहीं पीता है तो ये वाली recipe नोट कर लीजिए, क्योंकि आज के बाद सभी ये वाला सूप तो डेफिनेटली मांग मांग कर पियेंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं Tomato soup. Tomato soup में हम टमाटर के अलावा और भी बहुत कुछ डालेंगे, जिससे ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनेगा। तो Tomato soup बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं टमाटर। तो यहाँ पे मैंने देसी वाले टमाटर लिए हैं, मैंने तीन टमाटर लिए हैं। देसी टमाटर का टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है, तो अगर आपके पास देसी टमाटर है तो वही लीजिए। यहाँ पे मैंने ले ली है एक प्याज और उसे मीडियम टुकड़ों में कट कर लिया है। थोड़े बड़े टुकड़े होंगे तो भी चलेगा, बहुत ही फाइन हमें इसे चॉप नहीं करना है। और ले ली है दो से तीन मिर्च। मिर्च यहाँ पे हम मीडियम तीखी वाले लेंगे, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं लेंगे। और मिर्च को भी मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। और ले लिया है एक बीटरूट। बीटरूट को छील के उसके भी बड़े बड़े टुकड़े कर लेंगे। इसमें बीटरूट डालने से इसका कलर बहुत ही बढ़िया आता है और जो बच्चे बीटरूट नहीं खाते हैं उसके लिए तो ये सूप बहुत ही बढ़िया रहेगा। और फिर मैंने काट लिए टमाटर, यहाँ पे ले लिया है मैंने थोड़ा सा लहसुन और अदरक को मैंने छील के कट कर लिया है। चलिए अब ले लेते हैं एक पैन और पैन के अंदर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के तेल। आप यहाँ पे बटर भी ले सकते हो। और अब ले लेते हैं थोड़े से खड़े मसाले। तो खड़े मसालों में हमें यहाँ पे चाहिए तेज़ पत्ता। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ तेज़ पत्ता लिया है और एक ले ली है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची के हमें खाली सिर्फ उसके दाने चाहिए, तो उसको तोड़ के उसके से अंदर से हम उसके सीड्स निकाल लेंगे। चलिए अब तेल गर्म हो चुका है तो उसके अंदर डाल देते हैं तेज़ पत्ता, अदरक, लहसुन और मिर्च को भी डाल देंगे और उसे थोड़ी देर हम सौटे कर लेंगे। अब डाल देंगे प्याज और बीटरूट। प्याज को हमें थोड़ा सा पकाना है, एकदम ब्राउन होने तक नहीं पकाएंगे, थोड़ा सा उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए, ट्रांसलूसेंट हो जाए, तब तक उसे पकाना है। और अब डाल देंगे टमाटर। तो सब कुछ हमने डाल दिया है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर डालने के बाद एक से दो मिनट हम उसे चला लेंगे। यहाँ पे मैं एक चीज़ डालना भूल गई हूँ तो मैं लेके आ गई हूँ। तो यहाँ पे हमें चाहिए धनिए की डंठल। तो यहाँ पे पाँच से छः मैं धनिए की डंठल ले लूँगी और उसे तोड़ के इस तरह इसके अंदर डाल देंगे और उसे भी इसके साथ पका लेंगे। इससे ये सूप का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़े से मसाले। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लिया है नमक, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक से डेढ़ चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। चलिए इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट इसे हमें पका लेना है। और अब इसके अंदर डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे हमें गर्म पानी डालना है, इसके अंदर ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। गर्म पानी डाल के इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसे हमें पकाना है। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट पकाना होगा। तो ढक के इसे पका लेंगे। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट के बाद सब कुछ अच्छे से पक गया है। टमाटर, बीटरूट सब कुछ अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एकदम ठंडा होने देंगे।
हमारा मिक्सचर एकदम ठंडा हो जाए, फिर उसके बाद इसके अंदर से निकाल लेंगे तेज़ पत्ता, क्योंकि तेज़ पत्ता मिक्सचर में अच्छे से मिक्स नहीं होगा, पीसेगा नहीं तो इसे हम निकाल लेंगे। तो चलिए अब इसे हमें पीस लेना है मतलब कि इसका पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक मिक्सर जार और उसके अंदर ये सारा मिक्सचर डाल देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये मिक्सचर का कलर कितना बढ़िया आया है, क्योंकि इसके अंदर हमने डाला था बीटरूट और बीटरूट से कलर तो बहुत बढ़िया आता ही है और बीटरूट सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी है। तो देखने में तो ये सूप बहुत बढ़िया लगेगा ही, साथ में हेल्दी भी होगा। तो चलिए इसे मैंने पीस लिया है। इसके अंदर मैंने पानी नहीं डाला था क्योंकि पानी डालेंगे तो एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनेगा। तो इसे ऐसे ही पीस लेना है पानी डाले बिना। तो चलिए मिक्सचर को हमने पीस लिया है और अब इसे डाल देंगे एक छलनी में और अब इसे हमें छान लेना है। तो ऐसा करने से टमाटर के सीड्स वगैरह होंगे तो वो मुँह में नहीं आएँगे और हमें एकदम फाइन पेस्ट मिलेगा। तो चलिए इसे मैंने छान लिया है और अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो यहाँ पे मैंने आधा कप जितना पानी लिया है और जो जार था उसके अंदर ही लिया है क्योंकि जार के अंदर जो मिक्सचर है वो भी यूज़ हो जाए। तो चलिए अब पानी डाल के भी इसे छान लेते हैं। तो ये देखिए सारे मिक्सचर को मैंने अच्छे से छान लिया है और एकदम फाइन पेस्ट हमने निकाल लिया है। और अब इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला, दो चम्मच टमाटो केचप, एक चम्मच नींबू का रस, दो चम्मच चीनी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और डाल देंगे एक क्यूब बटर का और इसके अंदर डाल देंगे बहुत सारा गर्म पानी। इसके अंदर मैंने एक से डेढ़ ग्लास जितना गर्म पानी डाला है और अब इसे पका लेंगे। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट पकाना है। अगर आपको लगे कि सूप थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा सा और गर्म पानी मिक्स कीजिए और अपने हिसाब से कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। आपको जितना गाढ़ा पसंद है उतना गाढ़ा आप इसे रख सकते हो। आपको पतला पसंद है तो इसके अंदर पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कीजिए और नमक वगैरह टेस्ट कर लीजिए। तो ये देखिए फटाफट से 10 से 15 मिनट में हमारा Tomato soup बन के रेडी है। इसे मैंने बटर और फ्रेश क्रीम से गार्निश कर लिया है ताकि देखने में बढ़िया लगे। शाम का टाइम है तो दोनों घर पे है, वरना एक ट्यूशन में होता है और एक स्कूल में। तो मेरे बच्चों को तो ये सूप बहुत ही पसंद आया है और अगर आपको भी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।